जय मसीह की मसीह परिवार, आप सभी को हम स्वागत करना चाहेंगे वचन जीवन कार्यक्रम में और हमारे साथ में शामिल होने के लिए। यह याद रखना, एक ही चीज जो अचूक है, अचूक जिसका अर्थ है भरमाना या गुमराह करने का कोई गुंजाइश नहीं है, त्रुटि या गलती का कोई गुंजाइश नहीं है। याद रखना यह बात कि एक ही चीज है जो अचूक है। अचूक का अर्थ भरमाना या गुमराह करना असंभव है और त्रुटि और गलती का कोई गुंजाइश नहीं है। और वह है जीवित परमेश्वर का जीवित अचूक वचन, यानी कि उसका वचन जो है, परमेश्वर का जो वचन है वो कोई तरह से गलती नहीं करता, यानी कि जिस कार्य के लिए उसे भेजा गया है वो कार्य को वो पूरा करेगा हमारे और आपके लिए, हम सभी के लिए। इसीलिए परमेश्वर ने अपना वचन को भेजकर हम सभी को चंगाई को दिया है। धर्मशास्त्र कहता है कि परमेश्वर ने अपना वचन को भेजकर वो चंगाई को देता है और हम लोगों को जो गड्ढा है या मृत्यु से बचाता है। प्यारे लोग, परमेश्वर अपना वचन को भेजता है और उसके वचन में वो सामर्थ्य है। और जैसे हम लोग देखते हैं कि परमेश्वर का वचन देहधारी हुआ, याद रखना, परमेश्वर का वचन देहधारी हुआ और वह वचन यीशु मसीह का जन्म हुआ, उसका वचन ही के द्वारा प्रभु यीशु मसीह का जन्म हुआ इस संसार में। तो आज हम देखेंगे फिर से, और जैसे जैसे हम लोग देखते हैं कि परमेश्वर जो है वो अपना वचन को भेजते हैं और उसके द्वारा वो हम सभी को सामर्थ्य देता है या हमें मुसीबतों से निकालता है। वो पहला अपना वचन को भेजते हैं। तो जो विषय है जिसके बारे में हम लोग बातें करते हैं वह है परमेश्वर का वचन देहधारी हुआ। आदि में वचन था और वचन देहधारी हुआ। आदि में यानी कि शुरुआत में वचन था और परमेश्वर ने हर एक बातों को या अपने वचन ही के द्वारा सब कुछ जो आज हम देखते हैं उसका उत्पन्न हुआ और उसका उत्पन्न हुआ। तो जैसे हम लोग पिछले सप्ताह जो देख रहे थे, हम लोग कुछ देखेंगे और पिछले सप्ताह हम लोगों ने देखा, मैंने जैसे कहा था कि हमें अपना जो जबान है उस पे लगाम देना बहुत जरूरी है। जैसे याकूब अपने किताब में कहता है, बतलाता है, नमूने को देता है कि अगर एक जो घोड़ा है या जानवर है उसे अगर हमें लगाम को देना है, वो लगाम को लगाता है उसे, आ, उसे अपने वश में करने के लिए। उसी प्रकार से अपना जो ज-, हमारा जो जुबान है या अपना हमारा जो, अ, जीभ है उस पे हमें, अ, अ, प्रतिबंध लगाना है ताकि हम वो कह सके जो परमेश्वर कहता है और जो परमेश्वर कहता है उसका परिणाम हम पा सके। तो मैंने पढ़ा था, मैं फिर से पढ़ना चाहूंगा, हम सभी को याद हो, याद हो इसीलिए मैं पढ़ना चाहूंगा। और जैसे कहता है साम्स के किताब में 141:3 में कहता है, हे यहोवा मेरे मुख पर पहरा बैठा। यहां पर ये जो दाऊद है वो प्रार्थना करता है परमेश्वर से और ये जान सका कि कितना बहुमूल्य है उसका हर एक शब्द उसके जीवन के लिए। और वो ये भी जानता था कि जीभ के वश में उसके लिए मृत्यु होगा या जीवन होगा। जीभ के वश में मृत्यु होगा, मृत्यु है या जीवन है, ये वो जानता था। इसलिए उसने कहा, जब वो, अ, साम्स को वो लिखता था या प्रार्थना कर रहा था तो वो कहता है कि बोले ये यहोवा, वो जानते थे कि मैं अपने आप से नहीं करता, कर सकता हूं, इसीलिए वो परमेश्वर से प्रार्थना करता है कि मुझे वो सामर्थ को दे। और कहता है कि हे यहोवा मेरे मुख पर पहरा बैठा बैठा, मेरे होठों के द्वार के रखवाली कर, मेरे होठों के द्वार पर रखवाली कर। इसलिए कि प्यारे लोग, मैं फिर से यही क-, यही कहूंगा, यदि हम अपने जीवन में परिणाम या सफलता देखना चाहते हैं तो हमें अपने वचन को परमेश्वर के वचन से बदलना चाहिए। यदि हम अपने जीवन में परिणाम या सफलता को देखना चाहते हैं, मैं ये कहूंगा कि जो भी हम लोग अपने जीवन में अभी देखते हैं कि होता है और हमें पसंद नहीं है, हमारे परिवार में जो होता है वो हमें पसंद नहीं है, हमारे आन पड़ोसी में जो होता है वो हमें पसंद नहीं है, या हम ये हम नहीं चाहते हैं कि ये हमारे परिवार में हो इस प्रकार से, तो हमें क्या करना है? यदि हम अपने जीवन में परिणाम या सफलता को देखना चाहते हैं तो हमें अपने वचन को परमेश्वर के वचन से बदलना चाहिए। और जब हम अपने वचन को परमेश्वर के वचन से बदल देगा तो वो वचन को हमें अपने जीवन से, जीवन में बदलना नहीं चाहिए। कौन वचन? परमेश्वर का वचन। लेकिन पहले हमें क्या करना है? जो शब्द, जो वचन मैं कहता हूं अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने आन पड़ोसी के लिए, अपने देश के लिए, अपने देश के अगुवाकारों के लिए, अपने कलीसिया के लिए, अपने कलीसिया के परिवार के लिए, या अपने कलीसिया के जो अगुवाकार है उन लोगों के विषय में जो मैं अभी तक कह रहा था, या अच्छा नहीं था तो मुझे बदलना है। परमेश्वर कहता है अपने वचन में कि हमारे देश के लिए, हमारे लोगों के लिए, हमारे अगुवाकारों के लिए अपने पवित्र हाथ उठाकर उन लोगों के लिए प्रार्थना करना चाहिए। क्या प्रार्थना? जो परमेश्वर की इच्छा उन लोगों के जीवन में हो। बहुत बहुमूल्य है मेरे प्यारे मसीह भाइयों कि ये करना हमें जरूरी है और कहना परमेश्वर का वचन बहुत जरूरी है, क्योंकि जब हम प्रार्थना भी करते हैं हमें परमेश्वर का वचन लेकर प्रार्थना करना, ये नहीं कि जो मेरे मन में आए, जो मैं सोचता हूं वो सही है, ऐसा नहीं करना है। हमें अगर अपने जीवन में परिणाम को देखना है तो परमेश्वर के वचन को उठा ले और उसका वचन जो हमारे और आपके विषय में कहता है उसे हम प्रार्थना में इस्तेमाल करें और वो हमारे और आपके लिए होगा। आमीन। तो मैं एक और विषय को जो मैंने कहा था मैं उसे भी पढ़ना चाहूंगा। ये जरूरी है हमारे लिए जानना कि परमेश्वर ने अपने वचन के द्वारा पृथ्वी और उसमें सब कुछ बनाया है, स्वर्ग को स्थान दिया और मनुष्य को भी बनाया है अपने वचन के द्वारा। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि परमेश्वर का वचन देहधारी हुआ और यीशु मसीह का जन्म हुआ। उसका वचन पृथ्वी पर और स्वर्ग में सबसे शक्तिशाली है। या प्रथम या पहला या ये सबसे महान और शक्तिशाली और अचूक सत्य है। ख्याल करना, परमेश्वर का जो वचन है वो पहला है और ये अचूक सत्य है। परमेश्वर का वचन कभी नहीं बदलेगा या बदलता है या और उस वो अपने वचन कभी नहीं तोड़ता है। अगर परमेश्वर अपना वचन को बदलता नहीं है और वो अपना वचन को तोड़ता नहीं है तो हम मनुष्य को अपना जो जीवन का जो न्यों है वो परमेश्वर के वचन में लगाना चाहिए। यानी कि जब हम घर को बनाते हैं, ठीक है, जो घर को बनाते हैं, अगर उसका जो न्यों है, उसका जो फाउंडेशन है, अगर वो मजबूत नहीं रहेगा तो थोड़ा सा भी हवा चलेगा वो गिर जाएगा, वो टूट जाएगा या वो हिलने लगेगा। उसी प्रकार से हमारा जो जीवन है प्यारे मसीह भाई और बहनों, अगर हमें अपने जीवन में स्थिर रहना है तो हमारा जो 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 जीवन का जो नींव है वो परमेश्वर के वचन में लगाना जरूरी है, क्योंकि परमेश्वर का वचन जो है वो कभी बदलता नहीं है, वो कभी टूटेगा नहीं, क्योंकि वो ही एक वचन है जो अचूक सत्य है। आमीन। परमेश्वर का वचन हमारे जीवन में जिस चीज के लिए हम विश्वास करते हैं वो प्रकट करता है या वो प्रकाशित लाता है, या वो वचन जो जिस चीज के लिए हम लोग विश्वास करते हैं वो हमारे जीवन में होता है। जैसे इब्रानियों के किताब में हम देखते हैं, हिब्रूज 11:1 में क्या कहता है? अब विश्वास आशा की हुई वस्तु का निश्चय, यानी कि यह होगा जिस चीज के लिए हम लोग आशा करते हैं या जिस चीज के लिए हम लोग विश्वास करते हैं अपने जीवन में परमेश्वर के इच्छा अनुसार, वो निश्चय और अनदेखी हुई वस्तु का प्रमाण है। जो विश्वास जब हम करते हैं वो दिखता नहीं है, लेकिन वो हमारे लिए हो सकता है अगर हम अपने नेव, अपना विश्वास परमेश्वर के वचन में, उसके वादाओं में लगाएंगे। प्यारे लोग, मैं पढ़ना चाहूंगा फिर से, यह बहुत जरूरी है हमें जानने के लिए। जब हम पढ़ते हैं यशायाह के किताब में हम लोग देखते हैं, मैं जानता हूं पिछले सप्ताह हम लोग ने देखा, लेकिन यह बहुत जरूरी है। मैं एक किताब को पढ़ रहा था घर पर, तो क्या होता है कि उस किताब में जो कुछ वाक्यों को दिया गया है और वो कहता है कि इसको एक बार एक दिन में तीस, तीस दिनों तक बोलो, यानी कि एक महीना में एक रोज में ये बातों को जोर से बोलो ताकि तुम सुन सके। तो क्या होगा कि उसे कहने से वो हमारे मन में या हमारे जो माइंड में वो जाकर रजिस्टर होगा, वहां पर रहेगा कि जब उसका जरूरत होगा वो वहां से निकलेगा या याद दिलाएगा हमें पवित्र आत्मा। तो क्या होता है कि हम जब वचन को पढ़ते हैं, ये बहुत जरूरी है कि आज पढ़ लिया फिर उसके बारे में बुलाए जाओ, नहीं। जब हम पढ़ते हैं और, और मैं यहां पर फिर एक मैं, मैं जानता हूं कि पवित्र आत्मा ये बतलाता है, ये बहुत जरूरी है। पिछले सप्ताह हम लोग ने ज्ञान के विषय में बातें किया था कि ज्ञान हमारे लिए जो या बुद्धि जो है वो प्रथम है या आवश्यक है हमारे लिए, पहला है हमारे जीवन में ना। जैसे कहता है अंग्रेजी में कि wisdom is the principal thing. बुद्धि जो है या ज्ञान जो है वो हमारे प्रथम चीज है, उत्तम चीज है हमारे जीवन में। तो ज्ञान को प्राप्त करना भी जरूरी है। तो मैं आपको उत्तेजित करना चाहूंगा इस समय पर कि आप कल से, ठीक कल से आपका लिए दिन पहला होगा और आप जाइए प्रोवेर्ब्स का किताब जो 31 चैप्टर है, आप उसे एक दिन में एक चैप्टर पढ़िए, सुबह को पढ़िए। मैं, मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि आप सुबह उठे, अपने प्रार्थना को की, और जो भी स्टडी आप करता है उसे करते रहिए, कीजिए, लेकिन आप प्रोवेर्ब्स का किताब में नीति वचन जाकर जो एक चैप्टर एक रोज में आप सुबह को पढ़े और फिर दिन भर उन, उन वचनों को जिस, जिससे आपने पढ़ा था, जिसे उस पर आप ध्यान दीजिए दिन भर कि आपने क्या पढ़ा था, क्या कहा। और या तो उस चैप्टर को आप दिन भर दो तीन बार पढ़िए, क्या होगा कि वो आपके हृदय में जाकर वो बस जाएगा और जब काम होगा वो फिर से। तो मैं आपको उत्तेजित करना चाहूंगा यहां पर कि आप जरूर ये प्रोवेर्ब्स का जो किताब है वो पढ़िए। आप ये मत इंतजार की, कीजिए कि जो जो महीना शुरुआत होगा तो मैं नहीं, आपके लिए कल पहला दिन है, तो आप पढ़िए। और फिर उसके बाद में आप जेम्स का किताब पढ़िए, जो उसमें सिर्फ 5 ही जो चैप्टर है, उसे भी आप एक रोज एक चैप्टर पढ़िए। आप प्रोवर्ब्स खलास कीजिए और फिर आप जेम्स पढ़िए। मैं बतलाना चाहूंगा कि ये जो ज्ञान का जो पुस्तक है वो हम में मिलेगा। तो मैं जैसे, जैसे मैं पढ़ने जा रहा था यशायाह के किताब, यशायाह चैप्टर 55 वर्स 11 देखिए, देखते हैं। और यहां पर कहता है, उसी प्रकार से मेरा वचन भी होगा जो मेरे मुख से निकलता है। उसी प्रकार से मेरा, यह परमेश्वर कहता है कि उसी प्रकार से, किस प्रकार से, चलो देखते हैं वर्स 10 को क्या कहता है, परमेश्वर ने क्या कहा था वर्स 10 में। उसमें कहा, जिस प्रकार से बारिश और हिम आकाश से गिरते हैं और वे वहीं ही लौटता नहीं, लौट नहीं जाते, वरन भूमि पर पड़कर उपज उपजाते हैं, जिससे बोने वाले को रो-, अ, बीज और खाने वाले को रोटी मिलता है। यानी कि परमेश्वर कहता है कि तुम मेरे बात सुनने से पहले या जो मैं कहने जा रहा हूं उससे पहले तुम जो पानी या बारिश होता है, बारिश होता है, उसे तुम हर एक समय देखते हो और जानते हो कि बारिश जब आता है आकाश से, वो तुम्हारे लिए क्या कार्य को करता है। वो भूमि पर पड़ता है, भूमि को भिजाता है, और जो उ-, उप-, उपजस या जो, अ, क्या कहते हैं, जो बीज है जो आप बोते हो, उस बीज उगता है पानी के द्वारा। ठीक, तो क्या होता है कि बोले जिस प्रकार से बोले और पानी लौट कर फिर आकाश में नहीं जाता जब तक अपने कार्य को नहीं करता, तो परमेश्वर यहां हमें और आपको यह सिखलाता है, बोले उसी प्रकार से मेरा वचन में वो सामर्थ्य है जो जिसके लिए, या कहता है कि उसी प्रकार से मेरा वचन भी होगा जो मेरे मुख से निकलता है और वह व्यर्थ ठहरेगा नहीं, मेरे पा-, ठहरे, ठहर कर मेरे पास लौटेगा नहीं। यानी कि वो व्यर्थ होकर मेरे पास लौटेगा नहीं, परंतु जो मेरे इच्छा है उस, उसे वह पूरा करेगा, और जिस काम के लिए मैंने उसको भेजा है वह उसे वह सफल करेगा। यानी कि परमेश्वर ने जो भी बच-, अपने वचन को जिस कार्य के लिए भेजा था वो पूरा करेगा, वो सफलता को पाएगा। प्यारे लोग, प्यारे मसीह भाई और बहनों, मैं कहना चाहूंगा फिर से कि आप परमेश्वर के वचन में अपना न्यो को डाल दीजिए, अपना जीवन का न्यो डाल दीजिए और अपने निगाह को परमेश्वर का वचन में लगाइए। चाहे कुछ भी हो जाए, आपके साथ में कुछ होता है, शायद आसपास में तूफान चलता है, लेकिन परमेश्वर का वचन का वादा यह है कि वो आपको छोड़ेगा नहीं, वो आपको नकारेगा नहीं और वो आपका ढाल है जो आपको सर्वदा बचा कर रहेगा। उसको पाने के लिए हमें क्या करना है? मैंने पिछले सप्ताह कहा था कि हमें बुद्धि को प्राप्त करना है। तो बुद्धि श्रेष्ठ है। प्रोवेर्ब्स के किताब फोर सेवन में कहता है बुद्धि श्रेष्ठ है, इसलिए उसकी प्राप्ति के लिए यत्न करे, अपना सब कुछ खर्च कर दे ताकि समझ को प्राप्त कर सके। परमेश्वर हम लोग के फिर से यह बतलाना चाहता है और हर एक समय हमें याद दिलाना चाहता है कि बुद्धि को प्राप्त करने के लिए अगर हम सब कुछ खर्च कर दे तो बुद्धि को प्राप्त कीजिए, समझ को प्राप्त कीजिए। वो बुद्धि और जो समझ और जो ज्ञान है, धर्मशास्त्र हम देखते हैं तो वो कहता है कि वो सोने से भी ज्यादा मूल्य है, वो जो सिल्वर है उससे भी ज्यादा वो मूल्यदान है। क्या? बुद्धि। क्योंकि बुद्धि को प्राप्त करने के बाद में हम उस सोना और वो चांदी को प्राप्त कर सकते हैं और उसे रख सकते हैं। लेकिन जब हम बिना बुद्धि या ज्ञान का जब हम सोने और जो, जो सोना है और उसे हम प्राप्त कर लेंगे, हम उसे अपने पास में रख नहीं सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा पास ज्ञान नहीं रहेगा कि कैसे हम उसे इस्तेमाल करें। धर्मशास्त्र कहता है कि बोले जो, आ, जो, जो बीज को बोता है या जो देता है वो लेने से ज्यादा आशीष को प्राप्त करता है। क्यों वो कहता है? क्योंकि जब आप देते हो, धर्म एक, एक जगह पर कहता है कि जब आप जो जिसकी जरूरत रहता है और उसे आप जब देते हो, बोले आपका हाथ जो है वो परमेश्वर का हाथ हो जाता है। और जब वो बीज जो बोते हो वो सिर्फ हम लोग ना देखते हैं कि जो बीज रहता है, बोले हम, हम थोड़े से बोते हैं बीज, एक मुट्ठा बीज बोते हैं, तो क्या होता है जब वो उगता है हमें लौट कर एक मुट्ठा नहीं मिलता है, हमें उससे सौ गुना ज्यादा मिलता है। धर्मशास्त्र अगर हम संसार के बुद्धि को लेते हैं तो वो क्या कहता है कि जितना मिले भैया रख लो, कोई रकम से जितना भी मिले भैया रख लो। मैं ये नहीं कहता हूं कि हमें बचाना नहीं है, लेकिन जब बुद्धि हमारे या हम प्राप्त को करेंगे तो वो हमें बतलाएगा, हमें सिखलाएगा कि हमें कितना बचाना है और कितना देना है। जब हम देते हैं प्यारे लोग, वो क्या होता है कि सिर्फ कलीसिया में नहीं, लेकिन हम अपने आ, परिवार, अपने यार दोस्त या अपने जो पड़ोसी जिसका जरूरत है, जब हम देते हैं तो क्या होता है, धर्मशास्त्र जैसे ने कहा कि हम परमेश्वर का हाथ होता है। तो सवाल यह मैं कहूंगा आगे बढ़ने से पहले, क्या हम परमेश्वर का हाथ बनना चाहेंगे कि एक दूसरे को मदद कर सके?
बुद्धि प्राप्त करने के लिए, ठीक। तो यहां पर कहता है कि ज्ञान को प्राप्त करने के लिए हम, हमें खुद को अनुशासित करना होगा और ज्ञान हम, हमें परमेश्वर के वचन से मिलता है। अनुशासित का मतलब यह है, अंग्रेजी में कहता है बोले we have to discipline ourself ना, हमने अपने आप को अनुशासित करना है और बैठार कर शांति से प्राप्त करना है बुद्धि। कहां? परमेश्वर के वचन से। और जब हम प्राप्त को करेंगे प्यारे लोग उसका वचन, जब हम बुद्धि को प्राप्त कर लेंगे, उसे हम अपने जीवन में इस्तेमाल करेंगे और बहुत आगे बढ़ सकते हैं। तो कहां से मिलता है हमें बुद्धि? हमें परमेश्वर के वचन से मिलता है, क्योंकि परमेश्वर का वचन जो है वो सत्य है, वो मार्ग हमें दिखलाता है। परमेश्वर का वचन जो है वो जीवनदायक है और वो हमें जीवन को देता है। मैं पढ़ना चाहूंगा, आ, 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 सत्य को जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि मैं जब पढ़ूंगा, आ, John chapter, John chapter 8 verse 32 में मैं पढ़ना चाहूंगा। यहां पर कहता है तुम सत्य को जानोगे और सत्य तुम्हें स्वतंत्र करेगा। ठीक है, अगर हम इस वचन को देखते हैं तो यहां पर एक कंडीशन को दिया गया है यीशु मसीह के द्वारा, और वो कहता है कि जब तुम सत्य को जानोगे तब तुम्हें सत्य स्वतंत्र करेगा। क्या स्वत-, सत्य के पास अपने आप में वो स्वतंत्र करने का सामर्थ्य नहीं है? सामर्थ है। सत्य जो है वो परमेश्वर का वचन है प्यारे लोग, और परमेश्वर का वचन में अपने आप में वो सामर्थ्य है उसे पूरा होने में। लेकिन हमारे जीवन में कब वो पूरा होगा? जब हम उसके विषय में जानेंगे, जब हम उसके विषय में ज्ञान को प्राप्त करेंगे। इसीलिए धर्मशास्त्र, अ, कहता है, प्रभु यीशु मसीह कहता है यूहन्ना के किताब में, अ, अ, कहता है कि तुम सत्य को जानोगे। जानना हमें बहुत जरूरी है और तब तुम्हें सत्य तुम्हें स्वतंत्र को करेगा। मैं यहां पर कहना चाहूंगा कि जब पहली बार आप प्रभु यीशु मसीह के विषय में सुना था, जब आप प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में लिया था, क्या हुआ? आपने सत्य को सुना। ठीक, रोमन्स के किताब में 10:17 क्या कहता है कि सुनने से विश्वास आता है और सुनना है मसीह का वचन। यानी कि आपने मसीह यीशु मसीह के विषय में सुना, आपने, अ, उसके वचन में से सुना कि प्रभु यीशु मसीह जो, जो हमारे पापों को लेकर क्रूस पर बलिदान हो गया, और यीशु मसीह या परमेश्वर ने यीशु मसीह को फिर से जिलाया है मृतकों में से। और जब आप विश्वास करते हो, कब विश्वास करते हो? जब आपने सत्य को सुना और सत्य को जाना।
उसी प्रकार से हमें अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए सत्य को जानना बहुत जरूरी है। और जब हम सत्य को जान लेते हैं या जब हम यीशु मसीह को जान लिया कि वो हमें अनंत जीवन को देता है, तो हमने क्या किया, अपने हृदय में हमने विश्वास को किया और अपने मुख से अंगीकार को किया कि यीशु मसीह ही प्रभु है। और जब हमने वो कहा, हमारा जो आत्मा वो नए सिरे से जन्म ले लिया। हम विश्वास किया, हमने वो सत्य को जाना, तो हम आगे अपने जीवन में बढ़ा। उसी प्रकार से यीशु मसीह कहता है हमसे कि जब हम सत्य को जानेंगे तब हम वो सत्य तुम्हें स्वतंत्र करेगा। जब हम सत्य को जानेंगे तब हम स्वतंत्र होगा। जिस प्रकार से अगर हम इकोनॉमिक्स के बारे में जानना चाहेंगे और अगर हम एक, एक नौकरी को करें और बोले हम इकोनॉमिक्स हैं या हम अकाउंटेंट हैं, हमें क्या है, हम सीधा जाकर जो बुक या किताब है उसे उठा लेंगे, या हम जाकर बोलेंगे कि जो, एक फेम में अगर जाए तो हम कहेंगे कि ओ चलो हम जाने अकाउंट, और ना तो कोई रकम के डिग्री है, ना तो किसी प्रकार से आपने सीखा नहीं अकाउंटिंग के विषय में, तो कैसे आप अकाउंटिंग कर सकते हो? नहीं कर सकते हो। शायद आपके पास, अ, सामर्थ्य होगा या शायद आपके पास थोड़ा सा ज्ञान होगा, नहीं। लेकिन मैं ये कहना चाहूंगा आपसे मसीह भाई और बहनों कि जब तलक हम उस अकाउंटिंग के विषय में ज्ञान प्राप्त को नहीं कर पाएंगे तब हम जाकर अकाउंटिंग कर ही नहीं पाएंगे। उसी प्रकार से जब तक हम सत्य को नहीं जानेंगे वो सत्य हमें स्वतंत्र नहीं कर सकता है, क्योंकि हम सत्य के पास जाएंगे ही नहीं। ये नहीं कि सत्य के पास सामर्थ्य नहीं है, लेकिन हम सत्य के पास जाएंगे नहीं। यीशु मसीह ने कहा, जब हम देखते हैं धर्मशास्त्र में, यीशु मसीह अपने नगर में गया, वो अपने गांव में अपने लोगों के पास गया और वहां पर कहता है कि वहां पर वो अद्भुत कार्य नहीं कर सका, बल्कि थोड़ा अद्भुत कार्य किया कि लोगों को चंगाई को दे। लेकिन वो और दूसरे नगर में जब जाते थे वहां पर जो भी आया उसके पास, याद रखना मेरे वचन को, मैं जो कहता हूं, जो भी उसके पास आया वो सभी को चंगाई को दिया, स्वतंत्र को किया। लेकिन अपने नगर में क्यों नहीं कर सका? क्योंकि धर्मशास्त्र कहता है कि उन लोगों के पास विश्वास नहीं था। यानी कि क्या परमेश्वर यीशु मसीह के पास विश्वास जो था वो सामर्थ नहीं, उन लोगों ने विश्वास नहीं किया और यीशु मसीह के पास आया नहीं, तो यीशु मसीह कैसे उन लोगों को स्वतंत्र कर सकता है? ये बहुत जरूरी है प्यारे लोग, सत्य को जानना, परमेश्वर के वचन को जानना। और जब हम जानेंगे वही वचन जो सामर्थ्य वचन है, जो अचूक वचन है, वो हमें हमारे परिणाम के लिए सफलता को देगा। और जैसे हम देखते हैं कि स-, सत्य परमेश्वर का वचन है। परमेश्वर का वचन प्रभु यीशु मसीह खुद है। यीशु ने अपने, यीशु ने आपके पाप को मुक्त किया है, आपको पाप से मुक्त किया है, बीमारी से मुक्त किया है, बंधनों से मुक्त किया है। अगर ये सत्य हम नहीं जानेंगे तो हम यीशु मसीह को प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन बंधुआई में ही पड़े रहेंगे। हम यीशु मसीह को प्राप्त कर सकते हैं अपने जीवन में और हम कह सकते हैं कि मैं विश्वासी हूं, लेकिन बीमारी में हम तड़पते हैं। क्यों तड़पते हैं? क्योंकि हम ये नहीं जानते कि जो यीशु ने ले लिया वो हमें लेकर चलना नहीं है। वो बीमारी हमारे लिए अपवित्र हो जाता है क्योंकि यीशु ने मुझे स्वतंत्र को कर दिया है। जब हम ये बात को जानेंगे नहीं, जब बीमारी आएगा हम भय को लेकर आएंगे और कहेंगे कि अब मुझे क्या होगा, मुझे कौन बचाएगा, मैं कैसे अपने जीवन को व्यतीत करूंगा। याद रखना, अगर हम सत्य को जानेंगे तो हम ये कह सकते हैं कि ये मेरा जो अधिकार है चंगाई हो-, रहने का, ये मेरा अधिकार है चंगाई रहने का, क्योंकि यीशु ने मुझे चंगाई को दिया। यीशु ने मेरे खातिर कोड़े को सहे, यीशु ने मेरे खातिर क्रूस पर बलिदान हो गया। इसीलिए मेरा जो अधिकार है, और वो अधिकार मेरा है कि मैं चंगाई में अपने जीवन को व्यतीत करूं, और मेरा अधिकार है कि मैं, आ, आ, जो, जो, जो स्वतंत्र जीवन जीऊं। प्यारे लोग, ये बहुत जरूरी है हमें जानना, वरना क्या होगा कि शैतान तोरा से हम लोग के फूकेगा, हम लोग गिर जाएंगे। अगर हम विश्वास में खड़ा रहेंगे और सच्चाई को, सत्य को जानेंगे, सत्य को जानेंगे तो क्या होगा मेरे प्यारे भाई और बहनों कि वो शायद पूरा अपने, अ, जो उसका साथ में सबको जो लेकर आएंगे और वो फूकने की कोशिश करेगा, आप अकेले खड़ा करिए, खड़ा ही रहेंगे। क्यों? क्योंकि आप सत्य को जानेंगे और ये जानते हैं कि यीशु आपके साथ में है, तो आपका विरोधी कौन हो सकता है। हालेलुया। यीशु जब आपके साथ में रहता है तो आपका विरोधी कौन हो सकता है। तो क्या, क्या मैंने कहा कि यीशु ने आपको, आपको पाप से मुक्त किया है, यीशु ने आपको बीमारी से मुक्त किया है, यीशु ने आपको बंधनों से मुक्त किया है, यीशु ने आपको गरीबता से भी मुक्त किया है प्यारे लोग, और हम मुक्ति को पाए हैं और आशीष के जीवन में हम जीते हैं। रोमियो के किताब में कहता है, सिक्स और फोर, फोर्टीन को देखते हैं, एटीन और ट्वेंटी टू को हम लोग देखेंगे, और यहां पर कहता है आप लोगों पर पाप का कोई अधिकार नहीं है, नहीं रहेगा। आप लोगों पर पाप का कोई अधिकार नहीं रहेगा। क्यों नहीं रहेगा? अब आप व्यवस्था के नहीं बल्कि अनुग्रह के अधीन हो। अनुग्रह कौन है? अनुग्रह प्रभु यीशु मसीह है, जिस पर आपने विश्वास को किया और आपने अपना जीवन को दिया उसको, और उसने अपने पवित्र आत्मा को, पवित्र आत्मा से आपको भर दिया, या उसने अपने पवित्र आत्मा अपने आत्मा को आपको दिया है। तो यह सच्चाई को अगर हम नहीं जानते हैं, <clears throat> अगर ये सच्चाई को हम लोग नहीं जानेंगे तो क्या होगा? हम हर एक समय क्या हम गिरते गिरेंगे और हम कहेंगे कि अरे हम पाप के नीचे हैं। नहीं, लेकिन अब आपका जीवन जो है वो व्यवस्था के नीचे नहीं, लेकिन अनुग्रह के अधीन है। फिर 18 में कहता है, आप पाप से मुक्त कर दी होकर, आप पाप से मुक्त, मुक्त, मुक्त होकर धार्मिकता के दास बन गए हो। आप पाप से छुड़ा दिया गया है या आप पाप के दास नहीं रहे हो, लेकिन किसका दास बन गए हो? धार्मिकता का दास बन गए हो। और कौन है ये धार्मिकता? धार्मिकता प्रभु यीशु मसीह है, जिसका हम दास बन गए हैं। फिर कहता है ट्वेंटी टू में कि किंतु आप पाप से मुक्त होकर आप परमेश्वर के दास बन गए हो और पवित्रता का सफल और पवित्रता का फल उत्पन्न कर रहे हो, ठीक, जिसका परिणाम है अनंत जीवन। ओहो, क्योंकि परंतु आप पाप से मुक्त होकर आप परमेश्वर के दास बन गए हो और पवित्रता का फल उत्पन्न कर रहे हो। जब आप परमेश्वर के दास बन गए हो तो आपका जो, अ, अ, जो, जो फल जो निकलता है आपके जीवन से, वो पवित्रता का फल है, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह खुद पवित्रता है। वो पवित्रता का फल उत्पन्न कर रहे हो, जिसका परिणाम अनंत जीवन है। अनंत जीवन कौन है? अनंत जीवन प्रभु यीशु मसीह है। हालेलुया। अनंत जीवन प्रभु यीशु मसीह है। और हम पाप के नियम, नियम को अधीन नहीं है। हम अब पाप के नियम के अधीन नहीं है। पाप इज इक्वल टू शैतान और शैतान इज इक्वल टू मृत्यु। लेकिन अब हम अनुग्रह के नियम के अधीन है और अनुग्रह इक्वल्स जीसस, यीशु मसीह इक्वल्स अनंत जीवन। ओ हालेलुया। ये सत्य को हम जब जानेंगे, ये सत्य हमें स्वतंत्र करेगा। मैं यहीं पर समाप्त करूंगा प्यारे, अ, लोग, और, अ, आपको उत्तेजित करना चाहूंगा कि आप अपना जो न्यों है वो परमेश्वर के वचन में बना रखे, क्योंकि परमेश्वर का वचन ही है जो सत्य है, अचूक सत्य है। आमीन। तो आप लोगों के लिए हम यहाँ प्रार्थना करना चाहेंगे और मैं चाहूंगा कि आप हमारे साथ में विश्वास करें और ये प्रार्थना करें। जो भी चीज आपकी जरूरत रहता है जीवन में, प्यारे लोग, हम अपने निगाह को प्रभु यीशु मसीह की ओर लगाए, वहीं से हर एक अच्छा और भला वस्तु हमें मिलता है। तो क्यों ना हम प्रार्थना को करें। स्वर्ग पिता, दयावंत परमेश्वर, अब्बा पिता, हम आपको धन्यवाद देना चाहेंगे आपके वचन के लिए, आपके जो वचन जो सत्य वचन है, और जब हम उस वचन को जानते हैं उसमें वो सामर्थ्य हमें स्वतंत्र करने के लिए। मेरा प्रार्थना ये प्रभु कि जितने लोग आज हमारे साथ में शामिल हुए सुनते हैं परमेश्वर वचन को, होने दीजिए कि वो आपके वचन में अपना न्यों को लगाए और परमेश्वर आपका वचन उनको हृदय में वो ज्योति, वो उजियाला को लेकर आए जो जिसके द्वारा वो जीवन को जी सके। पिता, मैं हर एक बीमारी के विरोध में आता हूं, हर एक पीड़ा के विरोध में आता हूं जो लोगों को दबाने की कोशिश करता है, लेकिन जो चंगाई है ये, ये, ये अधिकार इन लोगों का, और चंगाई को इस वक्त वो प्राप्त करता है। शैतान के बुरे आत्मा, मैं तुझे हुक्म देता हूं यीशु के नाम से निकल कर चला जाए और लौट कर फिर ना आए। परमेश्वर, मैं धन्यवाद देना चाहूंगा अपने देश फिजी के लिए, आपके अनुग्रह के लिए, आपका दया के लिए इन देश, इस देश पर, प्रभु यीशु के पवित्र नाम से आमीन, आमीन। आपने प्रभु यीशु मसीह का वचन सुना है और प्रभु यीशु मसीह ये भी कहता है कि मार्ग, सत्य, जीवन मैं हूं, बिना मेरे द्वारा आप पिता के पास नहीं जा सकते हो या पिता से मिल नहीं सकते हो। तो प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में आप ग्रहण करना चाहते हो, उसको अपने जीवन में लेना चाहते हो ताकि आप उद्धार पा सकते हो, क्योंकि ये भी कहता है वचन कि जब आप अपने मुख से कहते हो कि प्रभु यीशु मसीह, परमेश्वर ने प्रभु यीशु मसीह को जिलाया है और अपने हृदय में इन बातों को विश्वास करते हो तो आप उद्धार को पाते हो। तो अगर आप अपने जीवन को प्रभु यीशु मसीह के देना चाहते हो और पवित्र आत्मा को अपने जीवन में लेना चाहते हो तो मेरे बाद में इस प्रार्थना को आप कीजिए। कहिए, स्वर्ग पिता, मैं विश्वास करता हूं यीशु मसीह प्रभु है, जो क्रूस पर अपना प्राण दे दिया और पिता आपने तीसरे दिन बाद उसे फिर से जिलाया है, मुझे पाप से क्षमा करने के लिए। प्रभु यीशु मसीह, मैं आपको अपना जीवन का प्रभु बनाता हूं। आज से मैं आपके मार्ग में चलूंगा, आज से मैं आपके सेवा करूंगा। मैं प्रार्थना करता हूं कि मुझे पवित्र आत्मा से भर दीजिए, जो मेरे जीवन के हर एक दिन को आपके मार्ग में चलाएगा।
यीशु मसीह के नाम से मैं यह प्रार्थना करता हूं, आमेन। अगर आपने इस प्रार्थना को किया है पहली बार तो जरूर आप हमें संपर्क कीजिए ताकि हम आपको वचन जीवन में आगे बढ़ने के लिए सिखला सके। और आपको हम धन्यवाद देना चाहते हैं हमारे साथ में शामिल होने के लिए आज। और अगले मिलने तक ये याद रखना कि स्वर्ग पिता जो विश्वास योग्य है वो आपसे प्रेम रखता है, प्रभु यीशु मसीह भी जो विश्वास योग्य है वो आपसे प्रेम रखता है। यहाँ JCLM में हम लोग आपसे प्रेम रखते हैं, आपके लिए प्रार्थना करते हैं और यीशु मसीह ही प्रभु है। Bye bye.
Learn more from God's Word and send us your prayer request by visiting our website www.jclm.org, or you can like our Facebook page, Jesus Christ is Lord Ministries, to keep up with the Now Word of the Lord for the season. Follow us on Instagram, JCLM Fiji. Better still, subscribe to our YouTube channel, JCLM Fiji, to receive the latest teaching of God from the ministry. If you'd like to host Brother Brian for teaching and ministering at your church or host a conference, you can contact our church office 3315202.